अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोग FSc part two unit number 11 electrostatics के जो हमारे पास टॉपिक है capacitance of parallel plate capacitor, उसको स्टार्ट करेंगे। तो अगेन मैं आपको बता दूं कि मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करवा रही हूँ, ठीक है, जिनका कंसेप्ट लेना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। सो जो पिछला टॉपिक है combination of capacitor in series combination या फिर पैरेलल कम्बिनेशन, ये आप लोग टेंथ में पढ़ चुके हैं। और अब हम लोग करने लगे capacitance of parallel plate capacitor. Now students, अब बताना है कि Capacitance जो होती है parallel plate capacitor में, ये हमारे पास दो कैपेसिटर्स हैं और ये पैरेलल एक दूसरे के सामने रखे गए हैं, ठीक है। इनमें हम लोगों ने Capacitance बतानी है। Let's suppose हमारे पास दो capacitor हैं और इनके ऊपर कोई चार्ज नहीं है स्टार्टिंग में। जब हम लोगों ने बैटरी अप्लाई की है तो वोल्टेज यहाँ से जाना स्टार्ट हुआ, करंट फ्लो करने लगा यहाँ से। अब यहाँ पर क्या चार्ज आ रहा था, पॉजिटिव चार्ज आ रहा था, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज आ रहा था। और यहाँ से क्या हुआ है कि यहाँ से यहाँ इस तरफ क्या आ रहा है, नेगेटिव चार्ज फ्लो करता जा रहा है। अब ये पॉजिटिव चार्ज बन कैसे रहे कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन सारे जंप करके उस लेफ्ट राइट वाले प्लेट पे जा रहे हैं और लेफ्ट वाले प्लेट के सारे इलेक्ट्रॉन्स राइट वाले प्लेट में जा रहे हैं। So that's why positive charge appears on left side plate and negative charge on right side of plates. अब इसके बाद हम लोगों ने बताना है कि ये जो करंट फ्लो कर रहा है वो किस तरह से फ्लो कर रहा है। ये फ्लो कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। ये किस तरह फ्लो कर रहा है, क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है। और अब इसके बाद हम लोगों ने बताना है कि अगर हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारे पास जो चार्जेस फ्लो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वोल्टेज के, यानी जितना हम लोग वोल्टेज अप्लाई करेंगे उतना ज़्यादा चार्ज फ्लो करेगा, ठीक है। अब हम लोग आगे फर्दर क्या कहेंगे कि Capacitance किसके बराबर है, Capacitance बराबर है सी वी हमारे पास बराबर होता है चार्ज के, यानी जो प्लेट की कैपेसिटी होती है चार्ज को स्टोर करने की, उस उसको जब हम लोग वोल्टेज से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास चार्ज निकलता है। और इसी तरह हम लोगों ने सी अलहदा बताना तो हम क्या बोलेंगे, क्यू ओवर we होता है। तो ये मैंने आपको पुराना कंसेप्ट दिया, ठीक है। और इसके बाद हमारे पास क्या है कि Capacitance का यूनिट क्या होता है, फैरेड होता है, ठीक है। अब जैसे कि हम लोग जानते हैं एज we know that, अब ये बात मैं आपको पहले भी electric potential due to point charge में आपको बताया कि E is equal to minus delta V over delta R, ठीक है। और हम लोग यहाँ पे नेगेटिव साइन को इग्नोर कर देंगे। नेगेटिव साइन तो सिर्फ डायरेक्शन को शो करने के लिए, नेगेटिव साइन को क्या कर लेंगे, इग्नोर कर लेंगे। तो जो एक्सप्लेनेशन है ना वो आप अपनी बुक से कर सकते हैं, ठीक है, वो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। नेगेटिव साइन को इग्नोर कर लेंगे, हम क्या बोलेंगे, E is equal to delta V over delta R. Further इसको आगे प्रोसीड करेंगे तो क्या आएगा, ये we over D आ जाएगा। और इस इक्वेशन को हम लोग क्या बोल रहे हैं, इक्वेशन नंबर टू बोल रहे हैं, ठीक है। इक्वेशन नंबर टू बोल रहे हैं, इक्वेशन नंबर वन कौन सी, ये वाली है। अब इसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि E is equal to V over D. E हमारे पास क्या है, electric potential, electric potential gradient हमने जो निकाला था ये वो वाला फॉर्मूला है, ठीक है। और इसको हमने क्या कहा है कि we over D के बराबर होता है। इसी तरह हम लोग बता रहे हैं V is equal to क्या होता है, ई इंटू डी होता है। यहाँ बस कौन सी इक्वेशन, इक्वेशन नंबर थर्ड। अब हम बता रहे हैं कि as electric field between two oppositely charge plate, electric field जो होती है, electric field Between two oppositely charge plate electric field जो होती है between two oppositely charge plate के दरमियान में। मैंने आपको ये Gauss's Law के एप्लीकेशंस में पढ़ाया है, ठीक है। उसमें हम लोगों ने क्या बताया था कि E is equal to sigma over epsilon naught, ठीक है, सिग्मा ओवर एप्सिलॉन नॉट। अब इसके बाद हम लोग फर्दर कहेंगे कि इस इक्वेशन को, इक्वेशन नंबर जो हमारे पास है थर्ड, इसको पुट करेंगे इस इक्वेशन को, बल्कि हम लोग पुट करेंगे इक्वेशन नंबर थर्ड में, यानी equation put equation four in equation three. और ये मेरे पास क्या आएगा स्टूडेंट्स, ये हमारे पास आएगा V is equal to sigma epsilon naught into D, ठीक है। यहाँ बस क्या आ गया, V is equal to sigma epsilon naught over D. और फर्दर हम लोग सिग्मा को क्या बोलते हैं, total charge per unit area, ठीक है, total charge per unit area. अब इसको हम लोग क्या कहेंगे, Q is equal to sigma A होता है, ठीक है, ये हमने निकाल लिया। और फर्दर हम लोग इस इन इक्वेशंस को कहाँ पुट करेंगे, हम लोग पुट करेंगे इक्वेशन नंबर वन में, C is equal to Q over V में। तो इससे आगे मैं आपको बताती हूँ, साथ ही किसी पेज पे कराती हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों के लिए ईजी रहे। तो हम लोग यहाँ पे क्या बोलें कि Q is equal to sigma A होता है और वी क्या होता है, sigma over epsilon naught into D होता है। तो इसको मैं पुट करूँगी, इन दोनों इक्वेशंस को मैं पुट करूँगी इक्वेशन नंबर वन में, V is equal to epsilon naught into D और Q is equal to sigma A, इसको मैं पुट करूँगी इन इक्वेशन वन, इक्वेशन वन में पुट करूँगी C is equal to Q over V है, ठीक है। अब इसको मैं पुट करूँगी तो मेरे पास ये क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, ये मेरे पास आ जाएगा C is equal to sigma A over sigma over epsilon naught into D. और इसको जब आप फर्दर सॉल्व करेंगे तो आपके पास ये आएगा sigma A multiply epsilon naught, epsilon ऊपर हो जाएगा और सिग्मा इंटू डी क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा, और ये सिग्मा सिग्मा से कैंसिल हो गया और वापस क्या आ गया A epsilon naught over D. तो इस तरह से हम लोगों ने Capacitance इन वैक्यूम निकाला है, ठीक है। ये हम लोगों ने किसके निकाला है, वैक्यूम के निकाला है। जब हम लोगों ने कोई भी जो मीडियम है वो प्लेस नहीं किया, मतलब कोई भी हमारे पास मीडियम नहीं है, सो हम लोगों ने ईजिली इस तरह से इस फॉर्मूला से हम लोगों ने सी वैक्यूम यानी Capacitance ड्यूरिंग वैक्यूम हमने निकाल दिया, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग बताएंगे कि फिजिकल इंटरप्रिटेशन क्या है कि area of the capacitor is directly proportional to capacitance, area capacitance के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नजर आ रहा है, और परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस ये डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है सी के, और डिस्टेंस क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है Capacitance के, यानी जितना डिस्टेंस ज़्यादा होता जाएगा उतना क्या होगी, चार्ज स्टोर स्टोर करने की एबिलिटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो इस तरह से इसके बाद हम लोग देखेंगे मीडियम के बारे में। स्टूडेंट्स, अब जब हम लोग कैपेसिटर्स के दरमियान में मीडियम रख देंगे तो उससे क्या होगा, उसकी Capacitance को पे क्या फ़र्क पड़ेगा उसके बारे में हम लोग देखेंगे। पहले तो हम लोगों ने वैक्यूम में देखा है, वैक्यूम में क्या होता है कि परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम के क्या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब हम लोग क्या देखेंगे, जब हमने मीडियम प्लेस किया ना तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ए एप्सिलॉन ओवर डी, ठीक है। ए एप्सिलॉन क्या एप्सिलॉन है परमिटिविटी ऑफ मीडियम, और डी क्या है डिस्टेंस है, ए क्या है हमारे पास एरिया है, तो Capacitance A E over D के बराबर है, ठीक है, मीडियम के जब हम लोगों ने प्लेस किया। उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि ई हमारे पास क्या होता है, अगेन आप लोगों ने पढ़ा हुआ है एप्सिलॉन आर क्या होता है, एप्सिलॉन ओवर एप्सिलॉन नॉट, मतलब ये कि रिलेटिव परमिटिविटी क्या होती है, permittivity of medium divided by permittivity of free space, ठीक है। तो हम लोगों ने कहा है कि ई हमारे पास क्या होता है, ई को हम लोग, ई की जगह हम लोग दो वो पुट करें कि जिसमें हमारे पास एप्सिलॉन नॉट और एप्सिलॉन आर आपस में मल्टीप्लाई होकर ई हमें प्रोवाइड करता है। सो हम लोग ई की जगह क्या लगा रहे हैं, epsilon naught epsilon R divide by D. अब इसके बाद हम लोग स्टूडेंट्स क्या करेंगे कि हमारे पास फर्दर हम लोग देखेंगे कि मीडियम ओवर वैक्यूम का हम लोग जब आ, वो जब हम लोग रेशियो लेते हैं, जिस तरह हम लोगों ने यहाँ पे देखा permittivity of medium over vacuum, इसी तरह मैं यहाँ पे कह रही हूँ permittivity of medium over vacuum. अब स्टूडेंट मैं यहाँ पे ये क्या करूँगी, परमिटिविटी ऑफ मीडियम लिखूंगी A epsilon naught epsilon R divided by D, ठीक है, परमिटिविटी ऑफ मीडियम लिखा है। देन इसको मैंने डिवाइड किससे करना है, डिवाइड करना है मैंने permittivity of vacuum, sorry capacitance of medium लिखा ही मैंने, और Capacitance ऑफ वैक्यूम से मैंने डिवाइड करा। Capacitance ऑफ वैक्यूम क्या आया था, A epsilon naught over D, A epsilon naught over D. लेकिन मैंने इस डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करना है और ये कैसे होगा, A epsilon naught epsilon R divided by D multiplying with D divided by A epsilon naught. A epsilon naught आपस में कैंसिल हो जाएगा, बाकी हमारे पास जो रह जाएगा वो क्या है, वो हमारे पास है एप्सिलॉन आर, ठीक है, सारा कैंसिल हो गया, हमारे पास क्या रह गया, C medium over C vacuum क्या रह गया स्टूडेंट्स, हमारे पास रह गया एप्सिलॉन आर। और एप्सिलॉन आर मैंने क्या बताया आप लोगों को, रिलेटिव परमिटिविटी बताई है, ठीक है। तो आप लोग इसकी जगह क्या लिखेंगे, एप्सिलॉन आर लिखेंगे। तो हमारे पास ये निकल आया है मीडियम ओवर वैक्यूम का रेशो। सो आप, आपको इससे क्या पता चला है कि मीडियम का जो Capacitance है, मीडियम की Capacitance है वो बड़ी है as compare to capacitance of vacuum. अब ये कैसे मैं आपको बताती हूँ। नाउ स्टूडेंट्स अभी हमने पढ़ा है कि C medium over C vacuum किसके बराबर है, एप्सिलॉन आर के। एप्सिलॉन आर हमारे पास क्या रिलेटिव परमिटिविटी है <clears throat> और हम मैंने कहा है कि C medium is greater than C vacuum. ये कैसे है, अब अगर आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि मैंने सी मीडियम अलहदा करना है तो मैं क्या करूँगी, सी वैक्यूम को मल्टीप्लाई करूँगी एप्सिलॉन आर से, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि मैं जब, मुझे जब सी मीडियम चाहिए होगा यानी capacitance during in case of medium, तो वो मेरे पास क्या आएगा, वैक्यूम को जब मैं मल्टीप्लाई करूँगी relative permittivity of free space से, सॉरी रिलेटिव परमिटिविटी, रिलेटिव परमिटिविटी से करूँगी यानी डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट से करूँगी मल्टीप्लाई, तो मुझे क्या मिलेगा, सी मीडियम मिलेगा। लेकिन अगर मुझे सी वैक्यूम चाहिए, ऊपर वाले फार्मूला को मैं देखूंगी, सी वैक्यूम को मैं इधर इधर ले आऊँगी और एप्सिलॉन आर को यहाँ ले आऊँगी, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, epsilon R is equal to C vacuum. तो सी सॉरी सी मीडियम हमारे पास क्या है, ये मैं दोबारा से करती हूँ। तो सी मीडियम मेरे पास <clears throat> सी मीडियम को डिवाइड करूँगी एप्सिलॉन आर पे तो मेरे पास क्या आएगा, सी वैक्यूम आएगा। तो, अ, सी वैक्यूम क्या है, अ, एप्सिलॉन आर को जब हम डिवाइड करते हैं सी मीडियम से तो हमारे पास क्या निकलता है, सी वैक्यूम निकलता है। तो सी वैक्यूम जो निकलता है वो हाफ ऑफ द, अ, सी मीडियम, या फिर उसकी बिल्कुल उसको जब मैं, अ, एप्सिलॉन आर से डिवाइड करूँगी यानी उसको मैं छोटा करूँगी तो मेरे पास सी वैक्यूम निकलेगा। यानी सी वैक्यूम क्या है, छोटा है, सी मीडियम क्या है, बड़ा है। So that's why I am telling you कि C medium is greater than C vacuum, ठीक है। और इस तरह से क्लियर हो गया। अब इसके बाद, अ, अब स्टूडेंट ये मीडियम क्यों बड़ा है एज़ कंपेयर टू वैक्यूम, क्यों बड़ा है, इसके बारे में आप लोग इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन में पढ़ेंगे, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन का फिनोमिना होता है। अब ये क्या होता है, मीडियम का क्या मतलब है, अगेन मैं आपको बताती हूँ कि मीडियम का मतलब मैंने कोई ना कोई चीज़ उसके दरमियान में डाल दी है, Capacitor, अ, कैपेसिटर्स के प्लेट के दरमियान में डाल दी है, ठीक है। ये बस कैपेसिटर्स के प्लेट है, इसके दरमियान मैंने कोई ऑब्जेक्ट डाल दिया, ठीक है। और इसकी वजह से क्या हो रहा है कि, अ, Capacitance बढ़ गई है, मा-, मतलब ये कि इसके अंदर चार्ज स्टोर करने की एबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी। अब ये क्यों, ये इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन के फिनोमिना की वजह से हुई है। अब इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन क्या होता है कि, अ, चार्ज को डिस्टॉर्ट होना, ठीक है। अब ये let's suppose मैंने कोई मीडियम रखा है, मीडियम इसके अंदर प्लेस की Capacitor के प्लेट के अंदर, तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि, अ, ये मेरे पास पॉजिटिव साइड थी ना, इसके ऊपर पॉजिटिव, ये पॉजिटिव प्लेट थी Capacitor की, ये नेगेटिव प्लेट थी। अब पॉजिटिव प्लेट की तरफ कौन सा आ गया, पॉजिटिव प्लेट की तरफ नेगेटिव चार्जेस सारे आ गए हैं। और, अ, जो एक एटम के अंदर होगा ना, मतलब जो हमने ऑब्जेक्ट रखा है उसके अंदर, वो तो एटम से मिलके बना होगा, और एटम्स के अंदर क्या होता है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होते हैं। तो पॉजिटिव राइट साइड पे, अ, डिस्प्लेस हो गए और नेगेटिव क्या हो गए, अ, पो-, अ, पॉजिटिव प्लेट की तरफ अपने आप को शो करने लगे, ठीक है, माइनस प्लस माइनस प्लस। तो इस वजह से क्या होता है कि मीडियम रखने की वजह से इसकी Capacitance क्या हो जाती है, बढ़ जाती है और ये गुड हो जाता है, ठीक है। मतलब ये कि अब इसमें, अ, स्टोर करने की एबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो गई है। अब ये अच्छा, अ, Capacitor हो, हो सकता है क्योंकि इसके अंदर मीडियम प्लेस किया है, मीडियम की वजह से इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन का फिनोमिना हुआ है और इसकी वजह से चार्ज डिस्टॉर्शन हुई है और पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस ने अपने आप को डिस्प्लेस किया है और उससे हमारे पास Capacitance मज़ीद बढ़ गई है। जबकि वैक्यूम में क्या होता है, कोई भी हम लोग मीडियम, अ, नहीं रखते, कोई ऑब्जेक्ट नहीं रखते, बस खला होती है, खला में कोई भी चीज़ नहीं रखी, तो इसकी वजह से क्या होगा कि इनके अंदर चार्ज स्टोर करने की ability as compare to, uh, medium क्या होगी, कम होगी। सो that's why के, अ, इसीलिए हम लोग आगे फर्दर इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन का फिनोमिना देखते हैं, ठीक है, और वो आप लोग खुद पढ़ लेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये क्यों हुआ है। और अदरवाइज़ अगर कुछ समझ ना आए तो आप लोग मुझसे कोई भी लाइंस वगैरह तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो इस तरह से हमारा ये लेक्चर कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ लेक्चर पसंद आया होगा। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि मैं आपको वन टू ऑल सब कुछ बता सकूँ। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।